हेलो एवरिवन कैसे हो सब एकदम मज़े में चलिए तो मैं चींतन देसे आप सबका बहुत-बहुत स्वाकत करता हूं हमारी यह फिजिक्स चैनल में तो बच्चो हमारे तीन एक्जमपल अभी बाकी है तो उसको कंप्लीट करते हैं तो हमारा यह चेप्टर खतम हो जाए और फिर हम स्टार्ट करेंगे नया चेप्टर तो चलिए पहले हमारा यह बाकी जो एक्जमपल है उसको देख लेते हैं उसको कंप्लीट करते हैं तो एक् प्लब कि एक आपको circular coil दी गई है 100 tons है 10 cm उसकी radius है और उसमें से 3.2 ampere का current यहां से flow कर रहा है आपको इतनी चीज़े दे गई है तो पहले question में क्या पुछा है देखो पहले question में क्या पुछा है what is the field at the center of the coil बच्चो अगर आपको पता हो तो हमने किसी current carrying ring की वज़े से magnetic field उसकी axis के उपर कितना आता है वो हमने देखा था और उसमें हमने वो भी देखा था कि उसके center के उपर कितना magnetic field आता है कहीं न कहीं यह भी तो एक circular loop ही है न तो उसके center के उपर कितना magnetic field आ सकता है तो हमें पता है formula center के उपर आने वाला magnetic field कितना आता है b is equals to mu 0i upon twice r clear है लेकिन यहाँ पे एक turn हो तो i लेकिन यहाँ पे तो n turns है तो total associated current कितना होगा n times i तो हमें इसको क्या लिखोंगा n times i सारी value आपको provided है यहाँ पे place करते जाओ mu key mu 0 की value होगी 4 pi into 10 to the power minus 7 n कितना दिया गए 100 और i कितना है 3.2 ampere divide by 2 into r radius कितनी दी गई है तो 10 centimeter मतलब कि मैं इसको लिखना चाहूँ तो 0.1 लिख सकता हो यह सुणनो meter में उसको 0.1 लिख सकते है तो दियान से देखते जाए यह 3.2 divide by 32 divide by 10 और यह होगा 1 divide by 10 यह होगा 32 divide by 10 और यह होगा 1 divide by 10 तो then 10 cancel हो जाएगा तो इसको मैं ऐसे लिख सकता हूँ 4 into pi की value 3.14 10 to the power minus 7 into 10 इसको बोलेंगे 10 to the power 2 तो 2 point यहाँ से कट जाएगे तो कितना होगा 10 to the power minus 5 होगा into 32 divide by 2 yes or no 2 16 जा 32 होता है तो अभी जो बचा है इसको multiply वगेरा कर लेते हैं तो अगर हम इसको multiply वगेरा कर लेते हैं तो हमारे पास आएगा 4 into 3.14 multiply by 16 तो बच्चों हमारे पास आएगा 200.96 so it is 200.96 into 10 to the power minus 5 तो बच्चों अगर मैं इसको लिखना चाहूँ 2 point यहाँ पे shift कर दू तो मैं इसको लिख सकता हूँ 2.0096 2.0096 into 10 to the power minus 3 tesla yes or no तो यहाँ पे इसको approximately अगर मुझे लिखना है तो यह magnetic field approximately में कितना लिख सकता हूँ 2 into 10 to the power minus 3 tesla clear है clear है चलो यह एक काम तो करता है अभी दूसरे equation को देखते है लेकिन दूसरे equation के लिए एक काम करते है पहले partition वगिए कर लेते है तो मैंने यहाँ से एक partition कर लिया ठीक है चलो तो आईए दूसरे equation को देखते है दूसरे equation में क्या पूछा है देखो What is the magnetic dipole moment of that coil भाईया magnetic dipole moment कितनी होती है तो magnetic dipole moment हमें पता है Ni A के बराबर होती है है की नहीं तो magnetic dipole moment कितनी होगी तो Ni A के बराबर होगी तो यहाँ पे total number of transfer की 100 I कितना है 3.2 ampere और A कितना है area कितना होता है loop का pi r square circular loop है ना तो pi r square तो सारी value यहाँ पे है तो उसको place कर दो यह 3.2 multiply by 100 होगा तो 320 हो जाएगा pi का value 3.14 और यह जो हमरे पास r square है r 0.1 meter होगी उसका square तो जली से इसको भी multiply बगया कर लेते है तो हमें इसका आंसर भी पता चल जाएगा so 320 multiply by 3.14 multiply by 0.1 multiply by 0.1 तो कितना है 10.048 ampere into meter square कितना आंसर मिला 10.048 10.048 ampere into meter square बच्चों इसको भी हम approximately कितना लिख सकते है approximately 10 ampere into meter square लिख सकते है clear है clear है चल उसके बाद क्या बोला है ध्यान से देखते जाओ partition वगेरा कर लेते हैं उसके बाद आगे बढ़ते हैं तो उसके बाद क्या बोला है ध्यान से देखना मैं इसका partition यहां तर कर देता हूँ ठीक है चल आजाओ इसके बाद सी में क्या पिला है सी से सी को सौन करने से पहले पहले जो इन्फॉमेशन दी है उसको दियां से देखो The coil is placed in a vertical plane and is free to rotate about a horizontal axis which coincides with its diameter. A uniform magnetic field of 2 Tesla in the horizontal direction exists such that initially the axis of the coil is in the direction of the field. The coil rotates through an angle of 90 degree under the influence of the magnetic field. Then question C. What are the magnitudes of the torque on the coil in the initial and final position? तो उस coil के उपर torque कितना लगेगा? इनिशियल एंड फाइनल पोजिशन में? Yes or no? बना कि इनिशियल जो भी होगी है और फाइनल जो भी होगी? वो पोजिशन में उसके उपर torque कितना लगेगा? अब कौन सी इनिशियल होगी, कौन सी फाइनल होगी, वो भी देखते हैं, लेकिन पहर है, बच्चों, इसके उपर लगने वाला torque में कितना लिख सकता हूँ? तो क्या आपको torque का formula पड़ता है? torque is equals to क्या होता है? m vector cross product with b vector याद आया खुश? मनद कि अगर मैं सी magnitude लिखना चाहूँ ते, इसका magnitude क्या लिख सकता हूँ? it is mb sin theta है के नि? क्या मैं इसका magnitude ऐसे लिख सकता है? mb sin theta? जी बिल्कुल, आप mb sin theta लिख सकते हो, यह सुर्णो, चलो, initial position कैसी है? देखो ध्यान से पड़ो, finally उसकी जो position होगी, वो 90 degree angle बनाएगी, वनद कि initially जो भी होगी, तब 0 angle बनेगा, मैं यहाँ पर दीखाता हूँ, आपको कैसी situation होगी, initially, so initial situation कुछ ऐसी होगी, initial situation कुछ ऐसी होगी, ज्यान से देखो, तो मालो कि यह हमारी कॉईल है, अभी एक ही टर्म दीखा रहे हैं, और यह direction में, horizontal direction में, magnetic field है, और आपको पता है कि इसका area vector कौँछी direction में हैगा, तो यही फिल्ट की direction में, और हमें यह भी पता है बच्चो, आपको भी पता है कि जिस direction में, इसका area vector होता है, उसी direction में, magnetic dipole moment भी होती है, मनदब कि यह वाले किसमें, this is the initial, तो यह वाले किसमें, angle कितना बनेगा, 0 degree, कितना होगा angle, 0 degree, तो आईए, यहाँ पर torque calculate करते हैं, तो यह वाले किसमें, torque कितना होगा, torque होगा, m into b into sin, 0 के बराबर, मनदब कि कितना आएगा, 0, torque कुछ भी नहीं लगेगा, 0, क्योंकि angle 0 है, यह सुआनो, magnetic dipole moment and magnetic field, दोनों एक ही direction में, दोनों parallel है, तो यहाँ पर torque नहीं लगेगा, और final position कैसी होगी, तो अगर हमें यहाँ पर final position दीखाऊं आपको, तो final position, बोला है, यहाँ पर 90 degree का angle बना रहा है, यह सुनो, तो यह होगी final position, मलगो कि यह loop है, तो यह direction में magnetic field है, और उसका area vector, यह direction में होगा, 90 degree बना, तो in this case, what should be the torque, magnitude of torque is nothing but M into B into sine 90 degree, है कि नहीं, sine 90, now what is the magnetic dipole moment, approximately हमने कितने ही निका लेकि, 10, 10 ampere into meter square, ठीक है, so what is the value of this M, that is 10, what is the magnetic field, भाई, magnetic field कितना है यहाँ पर, तो आपको दिया गया है, यह देखो, 2 tesla, in the horizontal direction, यह सुनो, 2 tesla, तो यहाँ पर magnetic field intensity 2 tesla है, मनलब कि 10 into 2 into sine 90, तो वो 1 होजेगा, तो यह answer कितना आएगा, 20, कितना आएगा, 20 newton into meter, ठीक है, so तब final position पर, उसके पास दो maximum torque बढ़ेगा, वो कितना होगा, 20 newton into meter के परावा, प्लियर है, प्लियर है, चलो, अभी D question को पड़ो, क्या पूछा है, अच्छा, मलब कि यहाँ पर आपको angular speed यहाँ पर निकालने को बुला है, मलब कि जब वो coil, जब वो coil initial position से final, 90 degree तब गुम रहे, तब उसके पास angular speed कितनी आएगी, और उसकी moment of inertia यहाँ पर आपको provided है, yes or no? तो मुझे angular speed मतब की omega निकालने को बुला है, कितना radian per second से वो गुमी, ठीक है, omega निकालने को बुला है, तो इसका initial angle कितना, यही information से हमें देखना है, तो initial angle कितना होगा, initially ऐसा था, final ऐसा बनेगा, yes or no? तो इन दोनों के बीच में, उसका omega हमें निकालने को बुला है, यह सुनों, तो कैसे निकालेंगे, कैसे निकालेंगे, ध्यान से देखो, moment of inertia भी provided है, तो मैं जितनी information पहले तो है न यहाँ पर, उसको लिखता हूँ, तो पहले तो initial angle, ठीटा initial या फिर इसको ठीटा 1 बोल दो, 0 degree है, final angle, ठीटा final या फिर इसको ठीटा 2 बोल दो, कितना है, 9 degree, ठीक है, चलो, moment of inertia कितनी दी गई है यह रिंग की, but obviously rotate हो देखो, moment of inertia आपको provide की ही गई होगी, और यहाँ पर provide है, kg into meter square, और आपको निकालना क्या है, omega, क्या निकालना है, omega, omega radian per second कितना होगा, वो आपको निकालना है, तो क्या बच्चो, आपको कुछ याद आता है, omega निकालना है, तो omega के लिए क्या आपको torque का formula, circular motion में पढ़े थे, याद आ रहा है कुछ, torque क्या होता है, torque I into alpha के बराबर होता है, moment of inertia into angular acceleration के बराबर होता है, यह सुणनो, आया कुछ या, आया, चर्थ, so torque easy costum में क्या लिख सकता हूँ, I into, alpha का मतलब क्या होता है, d omega by dt, yes or no, rate of change of angular velocity with respect to time will provide you alpha, है की नहीं, यही तो पढ़े थे वहाँ पे, लेकिन यहाँ पे देखो न, theta variable है न, theta variable है, देखो, यहाँ पे provided आपको, theta variable है, initially उसकी angular spirit 0 थी, और 0 से बढ़ते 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 कुछ increase होके, मान लोग की final कितनी होगे, omega के बराबर होगे, yes or no, तो जब initially यह वाली situation थी, तब उसके angular spirit कितनी थी, 0 थी, और जब यह आई, तब मान लोगो की increase होते होते कितनी होगे, omega होगे, तो वही तो मुझे नहीं कहले कितना होगा, तो देखो न, यहाँ पे कौन variable है, angle variable है, अगर angle variable है, तो मुझे यहाँ पे integrate करना पड़ेगा, और वो integration किसके respect में होना चाहि मैं यहाँ से variable separation में, अरे मुझे ऐसे question बहुत सारे महाँ पे किये थे, circular motion में ऐसे बहुत सारे question किये होंगे आपने, I hope so कि आपने किये होंगे, फिर भी, यहाँ पे हमें omega निकालना है, तो यहाँ पे कहीं न कहीं मुझे integrate करना पड़ेगा, क्योंकि omega की भी specific condition है, omega 0 से लेके कुछ increase हो रहा है, तो दोनो increase हो रहा है, angle भी increase हो रहा है, 0 से 90 degree, और यहाँ पे omega भी उसके एसाब से increase हो रहा है, तो दोनों का increment है, मुझे यहाँ पे उसको integrate तरना पड़ेगा, तो integration लेकिन यहाँ पे theta variable है, तो with respect to theta होना चाहिए, चलो यह तो मान चाहते है, right hand side पे variable separation कर ल तो इसका मतलब यह होता है कि मुझे थोड़ा यहाँ पे adjustment करना पड़ेगा, और ऐसा adjustment आप पहली बार नहीं देखरो, बार बार आपने किया होगा, मैं क्या करूँगा, यहाँ पे theta multiply करूँगा, and d theta को divide करूँगा, तो मैंने क्या क्या है, यहाँ पे theta को multiply and divide कर लिया, चलो partition कर लेते हैं, यहाँ पे बापिस, partition, partition, ठीक है, यह होगा हमारा partition, ठीक है, question थोड़ा लंबा है, इसलिए partition वगरा करना पड़ता है, की page में complete करना है, चलो, इतना समझ में आया, तो हमने क्या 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 है, यहाँ पे adjustment क्या है, सारी से समझ में आ जाए कि जैसे हम यहाँ आ torque क्या लिख सकता हूं, torque is equals to I into, देखो ध्यान से, यह dt and d theta, दोनों को swap कर लेता हूं, ठीक है, दोनों को मैं swap कर लेता हूं, तो मेरे पास यह क्या आईगा पता है, I into, यहाँ पे मैं इसको लिखूंगा, d omega by d theta, और वो dt को उसके denominator में लिख दिया, तो यह होगा, d theta by dt, d theta by dt क्या होता है, वो तो omega हो जाता है, yes or no, rate of change of angular displacement with respect to time, it provides omega, yes or no, तो मतलब कि इसको तो omega लिख सकते हैं हम लो, मतलब कि यह हो गया, tau is equals to I into omega into d omega by d theta, clear है, इतना बना, अभी d theta को left hand side पे लेका हो, तो यह हो जाएगा, torque into d theta, that is equals to I into omega into d omega, अभी यह हो गई variable separation method, इसको बोलते है, variable separation method, mathematics वाले बच्चे पड़े होंगे साहर, चलो अभी इसके बाद के step में इसको integrate करता हूँ, तो चलो यहाँ पे अभी integrate करते हैं, दोनों side पे तो यह हो गया, torque into d theta, that is equals to moment of inertia constant है, तो इसको बहार ले लेते हैं, तो इसको हमने integration से बहार कर गया, यह हो गया, integral omega d omega, yes or no, तो limit कहां से कहां जाएगी theta की, क्योंकि इसका integration theta के respect में होगा, तो theta की limit जाएगी, yes, भूलो, theta की limit जाएगी, theta 1 से theta 2, ठीक है, theta 1 से theta 2, है कि नहीं, लेकिन वो theta 1 क्या ह है, हमारे लिए 0 है, और theta 2 कितना है, यहां पर 90 degree है, तो इसलिए हमने directly limit लगा लिए, यहां पर omega की value, तो 0 से start होके, let's say, final बनेगी omega, ठीक है, final कितना omega बना, तो omega की बराबर, तो हमने यहां पर देखा कि जैसे ही angle 0 से 90 degree change हो रहा है, वैसे यहां पर omega भी 0 से omega तक change हो रहा है और वो omega हमें चाहिए, यह सोनो, तो इसलिए यहां पर integrate करेंगे, लेकिन integrate करने से पहले, बच्चों यह torque को मैं replace कर देता हूँ, mb से, ठीक है, torque को मैं replace कर देता हूँ, mb नहीं, mb sin theta से, ठीक है, mb sin theta से, so it is mb sin theta, d theta, that is equals to i, integral 0 से लेके omega, omega d omega, तो यहां से मैं mb को common ले सकता है, क्योंकि m and b तो constant है, magnetic type moment की value constant, यहां पर जो magnetic field आपको provided है, 2 tesla वो भी तो constant है, तो दोनों तो constant होगे, constant बहार आ गया, sin theta का integration क्या होगा, minus cos theta होगा, angle कहां से, कहां vary कर रहा है, 0 से लेके 90 degree तर, ठीक है, उसी तरह यहां पर i into, omega का integration with respect omega क्या होगा, omega square by 2 होगा, यह सुर्णों 0 से लेके omega, clear है, चल्व, तो यहां पर अभी इसकी value place करते, upper limit minus lower limit करते, तो यह minus cos 90, minus minus plus cos 0, और cos 0 पता है आपको, 1 होता है, it is equal to, यहां पर upper limit minus lower limit करेंगे, तो upper limit omega square minus lower limit 0 square divided by 2, तो बच्चों देखो, क्या है आपके पास, यह cos 0, 1 हो गया, cos 90, 0 हो जाएगा, तो यहां पर बचेगा mb, 2 को यहां पर लेका हो, तो यह हो गया, twice mb that is equal to, sorry, or divide by i that is equal to omega square, मतलब की omega का value क्या निकलना चाहिए, omega का value under root में, twice mb divide by i के बराबर होना चाहिए, clear है, मतलब की, मतलब की, मैं यहां पर सारी value place कर दूँ, तो यह हो जाएगा, under root में, 2 into, m का value कितना निकलने थे हम यहां पर, देखो, dipole moment, कितना आया था, auto save में चला गया, यह 10, 10 value निकलने थे, तो यह हो गया 10, into, ज्यान से देखो, यहां पर magnetic field कितना provided है, यह वाली situation में, 2 tesla, तो हम इसकी value लिखेंगे, 2 tesla, divide by, moment of inertia कितना दिया गए आपको, 0.1, ठीक है, कितना दिया गए, 0.1, तो ज़रा इसको calculate हो गया कर लेते हैं, तो 0.1 मतलब की, 1 by 10 और 10 गया उपर, numerator में, तो यह हो जाएगा, 400, ठीक है, simple सी बात है, under root 400, देखो न, यह 1 by 10 होगा न, यह 1 by 10, numerator में चला गया, तो 10, 10 जा, 100 हो जाएगा, 2, 2 जा, 4, 4 into 100, कितना, 400, under root 400 कितना होता है, बोलो, under root 400, 20 होता है, तो यह हो गया, 20 radian per second, मतलब की, इतना omega वो अचीव करेगा, 0 से लेके, finally, इतना, जब भी वो 90 degree पर सेट होगा, तब, यह वाली situation में, final position में, उसका omega कितना होगा, omega होगा, yes, 20 radian per second, clear हुआ, clear है, 20 radian per second, clear है, तो बस यहाँ पर वो सारा, जड़ा, talk का, जो, 200 साल पहले पढ़े थे, 11 gradian में, वो formula यहाँ पर थोड़ा, use होगा, clear है, बहुत ही simple question है, clear, चलो, आगे पढ़ेगा, next question, 4.12, हाँ, वैसे तो हमने बुला था, कि आप खुद से समझ सकते हो, लेकिन फिर भी, चलो, समझा देते हैं, solution नीचे, वैसे हमने वही से screenshot ले लिया है, ज्यान से देखते जाओ, एक current carrying circular loop lies on a smooth horizontal plane, मान लो कि ये loop है, ये loop smooth horizontal plane में रख्यों हुए, इसको ये figure को देखते जाओ, ठीक है, smooth horizontal plane में रख्यों हुए, Can a uniform magnetic field be set up in such a manner that the loop turns around itself, turns about the vertical axis, त्यान चे देखना, vertical axis, vertical axis पे वो rotate हो, बहिए इतना समझ में आता है मुझे, कि जब भी मैं किसी loop को मैं कहीं पे भी कोई plane में रख्ता हूँ, उसको rotate रहने के कोसिस करता हूँ, तो उसका जो axis of rotation होगा, rotation axis, वो उसी plane में आएगा, यहाँ भी बोला है कि vertical है, मतलब कि यह axis पे इसको rotate करवाना, तो यह तो कैसे हो पाएगा, ऐसा कोई field हम generate नहीं कर सकते है, समझ में आ रहे है, ऐसा कोई field हम generate नहीं कर सकते है, इसका जो axis of rotation होगा, यह देखो यह rotation, axis of rotation, वो उसी plane में होगा, तभी तो वो rotate हो पाएगा, यह स कोई field हम यहाँ पे generate नहीं कर सकते है, axis of rotation उसी plane में होगा, ठीक है, उसी plane में होगा, yes or no, तो यह possible नहीं है, तो यहाँ पे दो सारी चीज़े हमने solution में लिखी है, हमने नहीं मतलब किया है, यहाँ पे printed form में दी गई है, clear है, next क्या पुछा है, current carrying circular loop is located in a uniform external magnetic field, if the loop is free to turn, what is its orientation of stable equilibrium, so that in this orientation, the flux of the total field, external field plus field produced by the loop is maximum, yes or no, मतलब कि यहाँ पे बोला है, कि कब यह current carrying loop जो भी होगी, यहाँ पे circular बोला है, लेकिन हमने, हमने अमारी यह जो figure है, rectangular loop की वही यहाँ पे consideration में मैंने ले ली है, बाकि यहाँ पे आपको circular बोला है, yes or no, आपको समझा सको, इसके लिए हमने यह देखा है, तो बच्चों जब यहाँ से torque start हुआ, लगना start हुआ, तब क्या आपने यहाँ पे देखा, तब यह angle, क्योंकि यह जो M है न, M, वही direction में, magnetic diaper में, उसी direction में, उसका area vector होता है, तो क्या आपने तब देखा था, यहाँ पे angle क्या था, magnetic field और इसके बीच का angle, magnetic field and area vector के बीच के angle तब कितना था, 90 degree था, yes or no, अभी सोचो, वो अभी loop, क्योंकि तब अभी इसके उपर कुछ current, sorry, यहाँ पे force लग रहा है, ठीके, यह वाली line के उपर, मान लो कि यह direction में, पोस लगा है, और यह वाली जो, इसके line है, उसके उपर, नीचे की direction में, पोस arrange हो जाएगी, है कि नी, ऐसे कुछ arrange हो, तब, इसका जो magnetic field है न, उसी direction में, उसका area vector arrange हो जाएगा, yes or no, और जब ऐसा case बनेगा न बच्चो, तब यहाँ पे area vector and magnetic field, दोनों के बीच का angle क्या हो जाएगा, मैंने बोला, ऐसे arrange हो जाएगी, ज्यांचे देखो, यहाँ पे draw करत base बनेगा, जहाँ पे, यह uniform external field के अंदर, यह ऐसे arrange हो जाएगी, कि जब उसमें area vector and magnetic field के बीच का angle क्या हो जाए, stream हो, मैंने दोनों parallel हो जाएगा, इसको हम बोलेंगे, stable equilibrium state, मैंने यहाँ पे अभी उसके उपर torque लगना 0 हो जाएगा, torque 0 हो जाएगा, क्या आपको पता है, torque क् M into B, अरे सोचो न, area vector नहीं लिखो, तो यहाँ पे M मान लो, इसको मैं M मान लेता हूँ, area की जगा पे, magnetic dipole moment मान लेता हूँ, तो भाईया, M और B का angle, दोनों के बीचे angle, जब 0 हो जाएगा, rotate होते होते, एक time आएगा ना इसे, इसका भी एक time ऐसा आएगा, कि वो rotate, anticlophize rotate ह तो दीरे, दीरे, rotation के बाद, एक time ऐसा है, कि जब वो, जब वो, यहाँ पे, fill, इसका जो magnetic dipole moment है, या फिर area vector and magnetic fill, दोनों parallel हो जाएगे, ठीक है, अभी 90 है, तो maximum torque लग रहा है, जैसे वो parallel arrange हो जाएगे, तब उसके ओपर torque लगना 0 हो जाएगा, और net force जब भी, यहाँ पे rotational force है, तो यहाँ पे, जब भी net force 0 होता है, तब हम इसको stable equilibrium state बोलते हैं, ठीक है, तो तब कुछ ऐसी situation होगी, तब यहाँ पे angle दोनों के बीच का क्या बनेगा, angle दोनों के बीच का 0 बन जाएगा, torque भी 0 हो जाएगा, और तब आप समझ सकते हो, कि maximum fill line यहाँ से pass हो जाएगी, maximum fill lines यहाँ से pass होगी, तो यही situation आपको पूछी दे, clear है, clear है, और आखरी सवाल, क्या पूछा है, a loop of irregular shape carrying current is located in an external magnetic field, if the wire is flexible, then why does it change to a circular shape, देखो हमने यह तो notice किया है, कि यह जो loop होती है न, उसके उपर force लगता है, magnetic force लगता है, और वो magnetic force, अगर वो wire flexible है, तो उसके shape को भी change कर सकता है, बच्चों हमेसा याद रखो, कि जब भी यह arrangement होती है, और वो wire flexible है, तो हमेसा उसके उपर force कुछ ऐसे लगेगा, ताकि वो loop को ऐसी एक figure में convert कर पाए, ताकि उसमें से maximum flux pass हो, यह सुनो, maximum flux pass हो, और हम मानते हैं कि maximum flux किसके पास होता है, circular shape के प force लगके वो arrange होगी, लेकिन उसके उपर force लगके लगके, वो कौनसे shape में convert हो जाएगी, circular shape में convert हो जाएगी, क्योंकि यहाँ पर maximum flux pass होना जरूरी है, यह सुनो, ऐसा होता है, वो अपने आप होता है, यह सुनो, ऐसा हो जाता है, maximum flux pass हो, उस तरह से उसका shape arrange हो जाते है, अग तब वो कौनसा shape achieve करेगा, circular shape, क्यों, क्योंकि ultimately जब वो arrange होगा, तब ऐसा shape बना जाए, ताक कि उसमें से maximum flux pass हो, yes or no, उसके लिए वहाँ पर वो circle बनेगा, clear है, तो यह तीन question थे यहाँ पर, जो हम ऐसे ही समझ सकते है, clear है, चो, आगे बड़े क्या, last question, question number 4.13, in this circuit, figure 4.27 ब what is the value of the current, if the emitter shown, option A, is a galvanometer with a resistance R0.60 ohm, and B, is a galvanometer described in A, but converted to a emitter by a recent resistance R0.02 ohm, and C, is an ideal emitter with a zero resistance, अच्छा, मनदकि तीन question पूछे है, समझ गए, तीन question पूछे है, यहाँ पर, पहले वाले case में, ध्यान से सुनना, यहाँ पर तीन अलग-अलग situation दी गई है, ध्यान से सुनना, तीन अलग-अलग situation दी गई है, क्या बोला है, एक circuit आपको दी गई है, ऐसी कुछ, ठीके, जि 3 volt की battery लगी हुए है, जिसमें series में 3 ohm का एक resistance भी connected है, और जिसमें एक current को measure करने के लिए, पहले वाले case में क्या बोला है, पहले वाले case में, ए मिटर की जगा पे क्या बनाया गया, सीधा galvanometer यूज किया गया है, क्या सीधा galvanometer, मनदकि यहाँ पर पहले वाले case में, इसकी जगा पे सीधा galvanometer यूज किया गया है, यह सुनो, सीधा galvanometer वहाँ पर यूज किया है, तो अब वो कितना current measure होगा, यहाँ पर ऐसा नहीं बुला कि कितना current वो measure करेगा, यहाँ पर ऐसा बुला है, कि the current is to be measured, what is the value of current, if the emitter is shown, ठीक है, मुलब कि यहाँ पर circuit में से जो current पास करेगा न, वो आपको बताना है, वो आपको बताना है, तो पहले वाले case में मानलो कि सीधा galvanometer यहाँ पर connect कर दिया गया, emitter की जगा पर क्या connect कर दिया गया, galvanometer, ठीक है, अभी जैसे हम यहाँ पर galvanometer connect कर देते, तो बच्चों यहाँ पर circuit में मानलो कि flow होने वाला current आई है ठीक है, flow होने वाला current आई है, तो वो आई कितना measure करेगा, मानलो कि कितना आई का value कितना होगा, वो आपको पहले बताना है, तो अगर मैं इसको सीधा galvanometer सीधा connect कर दूँ, तो मुझे पता है कि सीधा galvanometer का खुद का एक resistance, internal resistance, यहाँ पर picture में आ जाएगा, यह सुनो, मानलो कि यहाँ पर अभी यह 60 ohm सीधा series में अभी दिखाई देगा, तो बच्चो अब कितना current flow करेगा, आपको क्या लगता है, कितना current flow करेगा, देखो यहाँ पर 3 ohm and 60 ohm, दोनों क्या होगे, series में होगे, और आपको पता है कि battery में से कितना current निकलता है, वैसे मैं बार बार बोल या battery में से current निकलेगा, I is equal to V upon यह जो 3 ohm है, वो plus galvanometer का resistance, मालों कि इसको हम ना R बोल देते हैं, तो थोड़ा formula अच्छे से लिखे, इसको मैं लिखूंगा R plus G के बराबर, ठीक है, इतना current तब यहाँ से flow करेगा, माला कि जब अकेला galvanometer हम सिर्फ यहाँ पर connect करेंगे, य अगर यहाँ पर हम अकेला galvanometer हम सिर्फ यहाँ पर सीधा connect करेंगे, सिर्फ में, और current को measure करेंगे, तब actual में होगा यह, कि already यह circuit में एक 3 ohm का resistance है, और साथ में galvanometer का खुद का एक internal resistance, जिसको हम RG, यहाँ पर RG बोला हैं, हमने सिर्फ G से denote किया है, अगर आपको RG से denote करना add हो जाएगा, समझ में आ रहा है, वो भी सिर्फ में add हो जाएगा, तो अब total current कितना flow करेगा, तो भाईया, battery का potential है 3, यहाँ पर R connect किये 3, प्लस RG, वो भी सिर्फ में आ गया है, तो हो जाए 60, बड़कि यह हो जाएगा 3 divided by 63, तो अगर आप इसकी value measure करने जाओगे, तो 3 को divide करोगे 63 से, तो हमें मिलेगा 3 divided by 63, 0.04762, 0.04762 ampere, तो मुझे कितना मिला, 0.04762 ampere, तो तब practically देखने जाए, तो यहाँ पे इतना current flow करेगा, यहाँ पे इतना current flow करेगा, clear है, जब हम सीधा galvanometer को connect कर दे तब, दूसरे case में क्या बोला है, दूसरे case में बोला है, नहीं नहीं, अभी galvanometer को सीधा नहीं connect करना है, galvanometer के साथ हमें यहाँ पे series में, sorry, cent में एक और resistance भी लगाना है, छोटे value का, yes or no, RS, तो B वाला जो case है, उसमें क्या बोला है, B वाले case में आपको बोला है, कि अब क्या करो यह galvanometer के असंट में एक resistor connect कर दो, और अब देखो कि अब कितना current आ रहा है, yes or no, तो यहाँ पे 0.02 ohm का हमने एक resistor connect कर दिया, ठीक है, तो अब हमें देखना है कि अब यहाँ पे क्या होगा, अब यहाँ पे कितना current flow करेगा, yes or no, तो चलिए उसको भी measure करते हैं, लेकिन उसस parallel equivalent यहाँ पे बनाना पड़ेगा, और यह संट resistor है, तो मैं इसको S से denote करता हूँ, तो एक काम करता हूँ, side पे में क्या करता हूँ, उसको संट को यहाँ पे, अमलब कि उनका parallel equivalent यहाँ पे पहले निकाल लेता हूँ, ठीक है, तो मालो कि इनका parallel equivalent है, let's say R dash, और R dash क्या होगा, तो R G into S divide by R G plus S, है की नहीं, R G into S divide by R G plus S, clear है, तो इतना कुछ आएगा हमारे पास, है की नहीं, यह संट लो, और यहाँ पे एक काम करें, अगर मैं यहाँ पे R G को common ले लूँ, R G को common ले लेता हूँ, तो R G को common ले ले तो हमारे पास यह आजाएगा, R G into S divide by, यहाँ से R G को common लिए, तो R G बहार आ गया, अंदर क्या बचा, 1 plus S by R G, ठीक है, देखो R G, R G तो cancel हो गया, तो यहाँ पे क्या आएगा, S upon 1 plus S upon R G, है की नहीं, और बच्चों क्योंकि हमें पता है, हमें पता है, कि this S by R G ratio, ज्यान से सुनना, this S by R G ratio is very very less than 1, अब सोच सकते हो, कि 0.02 को अगर आप 60 से divide करो, तो कितना value आ सकता है, almost negligible, almost negligible, मैं 0.02 को divide करो 60 से, तो बच्चों मेरे पास आएगा 0.003, 0.003, मलब कि इसको आप neglect कर सकते हो, 0.003, it is almost negligible, yes or no? तो मैं ऐसा बोल सकते हो, here, here, S by R G is less than, less than, less than 1, that's why we can neglect it, मैंने बता है न, कि आप एक बार करके देखो, 0.02 को divide करो 60 से, तो वो almost है, 0.003, अरे भाईया, लिखते ही क्यों हो उसको, तो हमारे पास अब, यही parallel, equivalent कितना हो जाएगा, S के बराबन, क्योंकि divide by 1 plus 0 हो गया, और 1 plus 0, 1 होता है, तो divide by, आपना कि, यहां पे बचा क्या, S, तो इन दोनों का parallel, equivalent किसके बराबर हो जाएगा, तो S के बराबर हो जाएगा, इसके बराबर हो जाएगा, यह सुनो, तो अभी हमने इसका parallel, equivalent निकाल लिया, तो अभी वापिस formula लगाओ, भाई, I कितना होगा, तो I होगा, V upon R plus parallel equivalent, R10 के बराबर, ठीक है, मतलब कि यह 3 upon, R कितना है, 3, और R10 कितना है, S के बराबर, ठीक है, S मतलब कि 0.02, ठीक है, वैसे यहां पे आपको RS बोला है, हम इसको S बोलते हैं, संट को, ठीक है, तो यह कितना हो जाएगा, देखो ध्यान से, तो यह होगा, 3 divided by 3.02, that is equals to, 3 divided by 3.02, 3 divided by 3.02, तो आपको मिलेगा, 0.9933 ampere, 0.9933 ampere, ठीक है, तो यह आएगा, 0.9933 ampere, clear है, and the last one, आखरी वाला जो question है, उसमें क्या बोला है, उसमें बोला है, if, अगर हम यहाँ पे ideal emitter को use करे, which is having this zero internal resistance, तो हमें current कितना मिलेगा, मलब कि circuit वही है, यही emitter, लेकिन यह emitter की जगा पे अभी galvanometer नहीं है, वो खुद एक emitter है, और वो ऐसा emitter है, कि जिसका internal resistance कितना है, zero है, yes or no, मलब कि यह ऐसा emitter है, जो series में connect होने के बाद भी, अपना internal resistance, इसको मैं small r से denote करता हूँ, ठीक है, वो zero रहेगा, मलब कि यहाँ पे picture में सिफ, अकेला यह r ही picture में आएगा, yes or no, तो अब यह वाले case में, यहाँ पे कितना current circuit में flow करेगा, ठीक है, कितना current flow करेगा, तो simple सी बात है, यहाँ पे current का value निकल थे, i is equals to क्या होगा, v upon, यह capital r plus small r, लेकिन small r तो zero है न, तो यह हो जाएगा, v upon capital r के बराबर, और v कितना है 3, capital r कितना है 3, मलब कि आप देखो कितना है, 1 ampere, तो तब यह emitter कितना current measure करेगा, 1 ampere current measure करेगा, yes or no, तो actual में, आपको यह question, यह example दिया गया है न, वो एक कुछ आपको hint provide करके जाता है, कि जब भी आप galvanometer से किसी की circuit, किसी भी circuit में current measure करते हो, तो कभी भी उसको सीधा connect मट करो, उसके साथ संट में possible हो, उतना छोटा resistance connect करो, आप देखो ध्यान से, अकेला जब हमने galvanometer ही सीधा connect किया था, तब उसने कितना measure किया, 0.04762, देखो यह ideal value है, यह 1 ampere, ideally अगर मैं यहाँ पे बोलो, तो यह वाली circuit में कितना current flow होना चाहिए यह वाली circuit में 1 ampere का current flow होगा, अगर हमें इस 1 ampere को measure करना है, तो अगर मैं सीधा galvanometer को सीधा connect करता हूँ, तो मुझे यह value measure करके देगा वो, जो completely wrong है, कहाँ 1 ampere, कहाँ 0.04762 ampere, matching ही नहीं है, लेकिन अगर मैं उसी galvanometer के across में एक छोटा सा हलका सा possible हो उतना छोटा एक संट resistor connect कर दू, तो वो कितना measure कर रहा है, 0.9933 ampere, हाँ, वो perfect 1 नहीं है, लेकिन 0.99 को approximately 1 बोल सकते है, yes or no, तो इसी लिए हमने देखा था कि, if we use the galvanometer as an emitter, तो तब we have to connect one possible small sunt resistor in the parallel to that particular galvanometer, yes or no, हमने देखा था, यह सारी चीज़े हमने वहाँ पे चर्चा की थी, yes or no, इसी लिए वहाँ पे, दो reason थे, याद करो न, दो problems आ रहा है थी, एक तो सीधा current अगर galvanometer में से जाए, तो वो जल सकता है, दूसरा, तो भाईया, उसका खुद का entire resistance picture में आ जाए, तो जो value को measure करना है, वो उतनी measure नहीं कर पाता है, जैसे कि यहाँ पे example में उसको measure करना कितना है, 1 ampere, लेकिन कर कितना रहा है, अगर मैं सीधा connect करो तो 0.04762, गलत हो जाएगा न, यह तो value, measurement ही गलत हो जाएगा, yes or no, लेकिन अगर मैं इसके across में कोई एक sent resistor connect कर दू, जिसका value बहुती छोटा हो, 0.02 ohm, देखो न, कितना छोटा value है, तो तब वो कितना measure करेगा, वही galvanometer, तब measure करेगा, 0.993, which is approximately 1 ampere, तो मतलब कि हम बोल सकते हैं, हाँ, उसने सही reading को measure किया है, yes or no, भले perfectly 1 नहीं किया हो, लेकिन 0.99, approximately 1 के बराबर ही होता है, yes or no, इसलिए, जब भी galvanometer को use करते हो, emitter की जगावे, तब संट में, एक छोटा सा, हलका सा, फुलका सा resistor लगाना, ज़रूरी होता है, yes or no, ताकि ideally, अगर कोई emitter है, तो उसका internal resistance क्या होना चाहिए, 0, तब ही आप उसका perfect reading निकाल सकते हो, कितना current flow करेगा वो, ठीके, तो यहाँ पे बच्चों, हमारा ये chapter end होता ह है, तो उमीद करता हूँ कि आपको ये video पसंद आयोगा, अगर पसंद आता हो, वीडियो को like करतो, चैनल को subscribe करतो, तो मिलेंगे next lecture में, नए chapter के साथ, till that, enjoy your day, bye